नमस्कार काप्टिल टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सुना ली विपक्ष के बड़े नेता बनकर उभरेया खिले श्यादव की पार्टी सपा का अंत है ऐसा हम क्यों कह रहे हैं एक के बाद एक बड़े चहरे जिससे अखिले श्यादव के अलावा पार्टी को जाना जाता था जैसे चाचा शुफपाल यादव आजम खान और अब एक बार फिर शहजिल इसलाम का नाम भी मोभंग नेताओं में आ गया है एक और अपने ही नेता बगावत के सुर्तेज कर रहे है तो दूसरी तरफ जिसके लिए सपा ने सीम योगी तक के घर में दस्तक दे दी आज वो भी सपा से दूर हो गया है आखिर क्या है पूरा मामला इस रिपोर्ट में देखिए बरेली में समाजवादी पार्टी कारेले पर सपा का सदस्ता अभ्यान कारिक्रम रखा गया था जिसमें सदस्ता अभ्यान प्रभारी विधायक और पूर्व मंतरी महभूब अली पहुँचे इस दुरान सपा से जुड़े सभी नए और पुराने नेता कारिक्रम में दिखाए दिये लेकिन सपा विधायक शेजल इसलाम भी शामिल नहीं हुए ये पहला मौका नहीं था जब विधायक शेजल इसलाम सपा से दूर दिखाए दिये हो ऐसे में सवाल उठने लगे हैं कि क्या शैजुल इसलाम का सपा से मोभंग हो गया है क्या बीजेपी से उनकी नजदी क्या बढ़ रही है दरसल सपा दफ्तर में पार्टी के सदस्ता प्रभारी महबू बली ने तमाम पददिकारी और नेताओं के साथ एक बैठक की इस बैठक में तमाम सपा पददिकारी और कारिकरता मौजूद थे लेकिन भोजी पुरा वदान सबा से विधायक शैजल इसलाम नदारद रहे इससे पहले जब MLC चुनाव हुआ उस वक्ट भी उन्होंने वोट नहीं डाला था यही नहीं राष्टुपती चुनाव में भी उन पर क्रोस वोटिंग का आरोप लगा था ऐसे में सपा से शैजल इसलाम की इस दूरी को लेकर काफी सवाल खड़े हो रहे हैं सपा के कारिक्रमों और पार्टी के बड़े नेताओं को इग्नोर करना चर्चा का विशय बना हुआ है वही जब सपा नेता महबू बली से शैजल इसलाम को लेकर सवाल किया गया तो वो नराज दिखे और कहने लगए कि विशय से हट कर सवाल करना ठीक नहीं है मैं आज सिर्फ सदस्ता अभ्यान के लिए आया हूँ उन्होंने का शैजल इसलाम पार्टी के विधायक है और उनकी राष्ट अध्यक्ष जी से बाक्षीत होती रहती है हो सकता है वो किसी काम में व्यस्थ हो इसलिए यान नहीं आ पाए एक और चाचर शिफपाल की नराजगी तो दूसरी और शैजल इसलाम भी दूरी बना कर चल रहे है बरेली में सपा के सदस्ता अभ्यान पार्टी के तमाम नेता शामिल हुए लेकिन सपा विधायक शैजल इसलाम शामिल नहीं हुए जिस पर कई तिरह के सवाल खड़े हो रहे है कि क्या शैजल का सपा से मो भंग हो गया है इस सिपोर्ट में मेरे साथ इता ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे है कैपिटल टीवी नमसकार